पहले आप ये देखो
प्रधान, तुम शायद एक चीज भूल रहे हो। वो क्या? इससे पहले कि डॉन का दुश्मन अपनी पहली चाल चले, डॉन अपनी अगली चाल चल चुका होता है।
और अब आप ये देखो।
जो सो रहा है वो जागेगा कब? पूछते हैं ये सब।
देख लिया भैया, तो अब आप ही डिसाइड करो who is best. खैर अभी आप सोचते रहो और अभी हम बात करते हैं don 3 को लेकर एक तगड़ा अपडेट सामने निकल के आ चुका है, जहां पर भाई साहब फिल्म के जो डायरेक्टर हैं फरहान अख्तर, एक्चुअली उन्होंने चुप्पी तोड़ते हुए शाहरुख खान के बारे में फिल्म को लेकर कुछ बातें की हैं, जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। और साथ ही भाई साहब फिल्म को लेकर एक और जबरदस्त अपडेट सामने निकल के आया, तो उस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन फटाफट से पहले बात कर लेते हैं जो शाहरुख खान को लेकर फरहान अख्तर ने कहा है उसके बारे में। तो बॉस आपकी जानकारी के लिए बता दें, सबसे पहले तो फरहान अख्तर फिलहाल फिल्म की स्क्रिप्ट को तैयार कर रहे हैं, जहां पर फिल्म की स्क्रिप्ट लगभग पूरी तरीके से फरहान अख्तर ने तैयार कर दी है। और अपनी स्क्रिप्ट के अनुसार उन्होंने शाहरुख खान को लेकर जो कहा है भाई साहब, वो ये कहा है कि शाहरुख खान के लिए जो उन्होंने फिल्म की कहानी लिखी है वो उनके लिए परफेक्ट नहीं, और शायद यही कारण है शाहरुख खान का don 3 में ना होना। तो यही बातें कुछ शाहरुख खान को लेकर फरहान अख्तर ने कही। खैर भाई साहब ये तो शाहरुख खान की बातें थी, लेकिन फिलहाल जो नेक्स्ट अपडेट एक और सामने निकल के आया है वो आया फिल्म को लेकर, जहां पर बताया जा रहा है कि फिल्म की स्क्रिप्ट आने वाले अगले कुछ ही दिनों में कंप्लीट कर ली जाएगी और उसके बाद भाई साहब फिल्म की शूटिंग को भी स्टार्ट कर दिया जाएगा। हालांकि फिल्म की अनाउंसमेंट को लगभग एक साल हो चुका है, जहां पर मेकर्स ने एक साल पहले इसका अनाउंसमेंट टीजर जारी किया था, जिसमें हमें ranveer singh का दमदार डायलॉग और उनका एक्शन लुक देखने के लिए मिला था। और अब एक साल बाद दोस्तों फिल्म की शूटिंग भी शुरू होने जा रही है और जल्दी फिल्म की शूटिंग लगभग चार से पाँच महीने तक चलेगी, उसके बाद कंप्लीट कर ली जाएगी। एंड फिल्म में हमें काफी दमदार एक्शन देखने के लिए मिलेगा। हालांकि बॉस ये भी खबरें आ रही है कि फिल्म में शाहरुख खान का भी हमें एक केमियो रोल देखने के लिए मिल सकता है। हालांकि इस पर अभी कोई ऑफिशियली अपडेट सामने निकल के नहीं आया। तो बॉस ये थी कुछ खास अपडेट don 3 को लेकर, आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना और चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।